आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, welcome to Doubtnut. दोस्तों आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो है नरेशन का, पर हमें यहाँ पर डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में नहीं, इनडायरेक्ट को डायरेक्ट में चेंज करना है। तो कुछ कंडीशन है, चलिए देखते हैं। सबसे पहली कंडीशन हमारे पास टोल्ड, टोल्ड मिला है, इसका मतलब है कि सेंटेंस में ऑब्जेक्ट कंपलसरी होगा। तो इस वजह से हम इस क्या करेंगे, टोल्ड को क्वेश्चन में सेड टू के साथ रिप्लेस करेंगे। इसका मतलब है क्वेश्चन में हमें सेड टू मिलना चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है सेंटेंस में दैट दिखाई दे रहा है, जबकि दैट सिर्फ यूज होता है इनडायरेक्ट में, तो इसका मतलब है क्वेश्चन में हमें दैट नहीं मिलना चाहिए। अब आते हैं अगले पॉइंट पे। नेक्स्ट है ही। आपको दिखाई दे रहा है ही, ही का मतलब है या तो सब्जेक्ट या तो ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा। सिंगुलर है, अगर सब्जेक्ट के हिसाब से होगा तो क्वेश्चन में हो जाएगा आई, अगर ऑब्जेक्ट के हिसाब से होगा तो क्वेश्चन में हो जाएगा you. Means दोनों हो सकता है, पर ऑप्शन में दोनों में से कोई एक ही होगा, दोनों के साथ काम नहीं होगा। नेक्स्ट पे आते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है वर्ब का। दोस्तों यहां पर टेंस में लिखा हुआ है लव्ड हिज पेरेंट्स, तो इसका मतलब है कि सेंटेंस किसमें यूज हुआ है, पास्ट में यूज हुआ है, तो इस सेंटेंस को हमें प्रेजेंट में चेंज करना पड़ेगा। अब ये चेंज कैसे होगा उसे देखते हैं। अगर सेंटेंस आई के हिसाब से हुआ तो सेंटेंस होना चाहिए लव माय पेरेंट्स, और अगर सेंटेंस यू के हिसाब से हुआ तो यू में क्या होना चाहिए, यू में भी होगा लव योर पेरेंट्स। अब चलते हैं ऑप्शंस की ओर, तो दिखाई दे रहा है ऑप्शंस में क्लियरली ये चीज पता चल गया कि यू नहीं है, तो इसका मतलब है सेंटेंस आई के हिसाब से काम करेगा। अब अगर सेंटेंस आई के हिसाब से काम करेगा तो हमें दो तीन चीजें देखनी होगी, वो देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन में आई लव माय पेरेंट्स होना चाहिए, और इसके अलावा जो चीजें हमने पहले डिस्कस की वो भी होनी चाहिए। तो अगर हम ऑप्शंस को देखें तो सेट टू सेट टू सब जगह है तो वो अवॉइड करते हैं, दैट हर जगह नहीं है तो वो भी अवॉइड करते हैं। इसका मतलब हमें सिर्फ आई लव माय पेरेंट्स देखना है। First option I am loving गलत है, आई लव माय पेरेंट्स बिल्कुल सही है, आई हैव बीन लविंग बिल्कुल गलत है, और आई लव्स नहीं होता। इसका मतलब है कि ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। एंड आई होप सो दोस्तों कि आपको ये आंसर और बाकी सारे पॉइंट जो हमने यहाँ पर आपके साथ डिस्कस किए वो सब आपको क्लियर हो गए होंगे। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।